Hello everyone, welcome to our channel. इस वीडियो में देखेंगे कक्षा सात के विषय संस्कृत के अर्धवार्षिक परीक्षा प्रश्न पत्र को, जो आपके आने वाली एग्जाम है थर्टीन दिसंबर से जो एग्जाम होने वाली है उसी का हम पेपर लेकर आए हैं कक्षा सात के विषय संस्कृत का। तो याद कर लीजिए इस पेपर को ताकि आपके जो पूर्णांक है बयालीस अंक है, बयालीस में से बयालीस अंक आपको प्राप्त हों। और उम्मीद है आपको पूरा पेपर समझ आएगा और आप इसे लर्न करेंगे ताकि आप अपना पेपर ध्यानपूर्वक केयरफुली दें और ताकि आपको जो पूर्णांक है बयालीस में से बयालीस अंक प्राप्त हो। चलिए फटाफट से बिना देरी किए स्टार्ट करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। फर्स्ट क्वेश्चन है पृथ्व्याम कति रत्नानि, पृथ्व्याम त्रीणि रत्नानि, ऑप्शन ए को करेक्ट कर देंगे। सेकंड है दुर्बुद्धि विनश्यति पाठस्य क्रमांक क, द्वितीय पाठ है ये हमारा कक्षा सात के संस्कृत का, तो यहाँ द्वितीय लिख देंगे, ऑप्शन बी को करेक्ट कर देंगे। थर्ड है पंडिता रमाबाई जन्म कदा अभवत्, अठारह सौ अट्ठावन तमे वर्ष, ऑप्शन सी को करेक्ट कर देंगे। फोर्थ है मनुष्याणाम महान रिपु का, यहाँ लिखेंगे आलस्यम, जो मनुष्य का सबसे बड़ा शत्रु है आलस्य है। फिफ्थ है दुर्लभम इति शब्द से विलोम पदम अस्ति, दुर्लभम का विलोम पद हो जाएगा सुलभम, ऑप्शन डी को करेक्ट कर देंगे। सिक्स्थ है विशंति इत्यस्य हिंदी अर्थ भवति, यहाँ आंसर लिखेंगे विशंति का हिंदी अर्थ होता है बीस। सेवेंथ है अशुद्ध पदम चिनुत, यहाँ आपको अशुद्ध पद बताना है, तो यहाँ यच्छन्ति प्रशंति धावंती सभी अच्छे अशुद्ध शब्द हैं, गमंती जो है अशुद्ध पद है। एट क्वेश्चन है वेद शब्द से पुल्लिंगम षष्ठी विभक्ति बहुवचनम केन भवति, षष्ठी विभक्ति बताना है, वेद शब्द के पुल्लिंग षष्ठी विभक्ति बहुवचन रूप बताना है, जो कि हो जाएगा आपका वेदा नाम। नाइन्थ क्वेश्चन है पंडिता रमाबाई उच्च शिक्षार्थ कुत्र अगच्छत्, वो शिक्षा कहाँ से प्राप्त करके आई थी पंडित रमाबाई? इंग्लैंड देश से, ऑप्शन डी को करेक्ट कर देंगे, इंग्लैंड देश से। टेंथ क्वेश्चन है पठ धातु लट लकार प्रथम पुरुष एक वचनी रूप भवति, पठ धातु लट लकार का प्रथम पुरुष एक वचन बताना है, पठती पठता पठंती होता है, तो पठती जो है आपका प्रथम पुरुष एक वचन रूप है, तो यहाँ ऑप्शन बी को करेक्ट कर देंगे। नेक्स्ट आपको मिलेगा मंजूषात उचित पदानि चित्वा रिक्त स्थानानि पूर्यत, मंजूषा में आपको कुछ पद दिए गए हैं जिनके आधार पर आपको दिए गए रिक्त स्थान की पूर्ति करनी है। इलेवेंथ है ब्लैंक ऋतव भवति, कितनी ऋतु होती हैं? छठ, तो यहाँ लिख देंगे छठ ऋतव भवन्ति। ट्वेल्व है रिक्त स्थानम मास भवन्ति, यहाँ लिखेंगे द्वादश, कितने मास होते हैं, कितने माह होते हैं? बारह, तो यहाँ लिख देंगे द्वादश। थर्टीन है एकस्मिन मासे रिक्त स्थान व रिक्त स्थान दिवसा भवति, एक, एक मास में आपको मिलेंगे एक त्रिशंत व अष्टाविशंत, एक त्रिशंत या त्रिशंत दिवसा भवन्ति। एक मास में, यहाँ लिखना भूल गई हूँ, आप लिख दीजिएगा।
तीस या इकतीस दिन होते हैं तो एक त्रिंशत और त्रिंशत लिख देना है आपको। फोर्टीन है फरवरी मास से सामान्यतः जो फरवरी मास होती है दिनानि भवन्ति, कितने दिनान हो, कितने दिन होते हैं फरवरी मास में सामान्यतः होते हैं अष्टाविंशति, अट्ठाईस दिन। उनतीस दिन चार साल में एक बार होता है तो यहाँ मुख्य रूप से क्या लिखेंगे अष्टाविंशति। फिफ्टीन है मम शरीरे रिक्त स्थान हस्तोस्त, आपके शरीर में कितने हाथ होते हैं, दो हाथ होते हैं तो यहाँ लिखेंगे दो, मम शरीरे दो हस्तो हस्त। नेक्स्ट लिखेंगे विलोम पदानि योजित, विलोम पद को मिलाना है। सिक्सटीन है अध, जिसका विलोम पद हो जाएगा ऊपरी, अध यानी नीचे। सेवनटीन है अंत, यहाँ लिखेंगे बही। एटीन है दुर्बुद्धि, यहाँ लिख देंगे सुबुद्धि। उच्चे नीचे, सत्यम असत्यम, ये थे विलोम पद। नेक्स्ट है एक पदेन उत्तरेन, एक पद में उत्तर देना है आपको। पृथ्वी केन धारयते, यहाँ लिखेंगे पृथ्वी सत्येन धारयते। ट्वेंटी टू है कुर्मस्य नाम किम आसीत, कुर्मस्य कुंभुग्रीव नाम आसीत। ट्वेंटी थर्ड है किम कृत्वा घृत पिबेत, यहाँ लिखेंगे श्रमम कृत्वा घृतम पिबेत। नेक्स्ट प्रश्नानि उत्तरानि लिखत है। ट्वेंटी फोर्थ क्वेश्चन है कैन रचना द्वेन रमाबाई प्रशंसिता वर्तते, कौन सी रचना से रमाबाई को प्रशंसा मिली थी? स्त्री धर्म नीति, हाई कास्ट हिंदू विले विमेन इति रचना द्वेन रमाबाई प्रशंसिता वर्तते। ट्वेंटी फिफ्थ क्वेश्चन है किम बुर्यात, यहाँ लिखेंगे सत्यम प्रियम। ट्वेंटी सिक्स्थ क्वेश्चन है श्रीकंठस्य आतिथ्यम के अकुर्वन्, यहाँ आंसर लिख देंगे श्रीकंठस्य आतिथ्यम कृष्णमूर्ति पितरो अकुर्वन्। नेक्स्ट ट्वेंटी सेवन क्वेश्चन है, ध्यान रखिएगा पाँच पाँच अंक के क्वेश्चन है तो आपको ये करने अनिवार्य रूप से करने ही करने हैं। सभी प्रश्न अनिवार्य रूप से करने हैं क्योंकि आपको मैंने आंसर बता ही दिए हैं। बस आपको क्या करना है, जरा सा लर्न करना है, याद कर लेना है और अपने पेपर को दे देना है। चलिए यहाँ देखना है आपको निर्देशानुसार प्रदानी आदृत्य मम विद्यालय विषयोपरि निबंध लिखने करोतु। यहाँ आपको मम विद्यालय के ऊपर जो विषय है इसके ऊपर आपको निबंध लिखना है। दिए गए शब्दों का यूज़ करते हुए आप इस निबंध को लिख सकते हैं, हिंट दे रखी है। सबसे पहले लिखेंगे मम विद्यालय से नाम आदर्श सरस्वती निकेतन अस्ति। एषः विद्यालय नगरस्य एकस्मिन् सुरम्ये स्थले स्थितमस्ति। मम विद्यालये एक पुस्तकालय अस्ति। मम विद्यालये त्रयोविंशति आचार्य अस्ति। मम विद्यालयस्य सर्वे अध्यापकाः शिक्षायाम् अतीव कुशला निपुणा योग्य च सन्ति। क्रीडायाः क्षेत्रे अपि मम विद्यालयस्य प्रमुखं स्थानम् अस्ति। अयं विद्यालय अस्माकं गौरवास्पदम् अस्ति।
नेक्स्ट लास्ट क्वेश्चन देखेंगे, ट्वेंटी एथ क्वेश्चन, मंजूषात उचित पदानि लिखित्वा दिनत्रयस्य अवकाशत प्रार्थना पत्र लिखत। यहाँ मंजूषा में आपको एक कोष्टक में आपको क्या दे रखा है, कुछ शब्द दिए गए हैं, इन शब्दों का यूज़ करते हुए आपको दिए गए प्रार्थना पत्र को पूर्ण करना है। तीन दिन के अवकाश हेतु प्रार्थना पत्र है ये। तो प्रार्थना पत्र इस तरह से लिखेंगे, सेवायाम श्रीमंत प्रधानाध्यापक महोदय राव प्रावी बिलाड़ा जोधपुरम। यहाँ हमें श्रीमंत लिखना था, बाकी सब दे रखा है, विषय दे रखा है, दिन त्रयस्य अवकाशार्थ प्रार्थना पत्र महोदय सविनयम, यहाँ लिख देंगे निवेदयामि यद्य अहम ज्वरेन पीड़ितोस्मि, यहाँ लिख देंगे पीड़ितोस्मि, अस्मात् कारणात् दिनत्रयम, यहाँ रिक्त स्थान में हम क्या लिखेंगे, दिनत्रयम यावत् विद्यालय उपस्थातुम, यहाँ लिख देंगे उपस्थातुम न शक्नोमि, अतः प्रार्थय यत दिनांक अठारह बारह दो हज़ार इक्कीस हेत इक्कीस बारह दो हज़ार इक्कीस प्रयत्न दिनत्रयस्य अवकाशं स्वीकृत्य मामनुगृहीत कुरु। यहाँ स्वीकृत लिख देंगे, यहाँ लिख देंगे भवदाक्यारी शिष्य नितेश कुमार योगी, दिनांक अठारह बारह दो हज़ार इक्कीस। अब यहाँ आपको ध्यान रखना है, शिष्य नहीं लिख देना है, क्योंकि आपको जो नाम है नितेश कुमार योगी दे रखा है, यानी शिष्य है, तो यहाँ शिष्य ही लिखना है, ठीक है, चाहे आप गर्ल हो, ठीक है। तो इस तरह से ये था आपका प्रार्थना पत्र जिसे हमने कंप्लीट कर लिया है। तो ये थे टोटल 28 प्रश्न आपके अर्धवार्षिक परीक्षा से रिलेट। यही क्वेश्चन आपके आने वाले हैं, मैं बार बार इसलिए कह रही हूँ ताकि आप इन्हें याद कर लीजिए और अपने एग्जाम पेपर में पूर्ण में से पूर्ण अंक प्राप्त कर सकें। तो ये था कक्षा सात के विषय संस्कृत का कंप्लीट अर्धवार्षिक परीक्षा प्रश्न पत्र। उम्मीद है आपके पूर्णांक जो बयालीस है, बयालीस में से बयालीस अंक प्राप्त हो। हमारा चैनल यही आ, कामना करता है कि आपकी जो आने वाले एग्जाम है सभी एग्जाम्स आपके अच्छे से हों। और आप हमारे चैनल पर आकर के कमेंट बॉक्स में बता भी सकते हैं कि आपके पूर्णांक कितने हासिल हुए आपको अपनी एग्जाम्स में। तो हम उम्मीद करते हैं आपकी सभी एग्ज़ाम अच्छे से प्रिपेयर हो, अच्छे से तैयारी कर रखी हो आपने अपने एग्ज़ाम्स की। तो इसी तरह हम आपकी कक्षा से रिलेटेड और भी इंपॉर्टेंट वीडियोस लाते रहेंगे। जुड़े रहिए हमारे चैनल के साथ। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद।